हेलो फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगले वाला टॉपिक है test the convergence of the following series. कहना चाह रहा है कि 1 प्लस 2/5 x, 6/9 x square, 14/17 x की पावर 3 एंड सो ऑन, 2 के पावर n minus के 2 डिवाइडेड बाई 2 की पावर n plus 1 into x की पावर n minus 1। अर्थात जाहिर सी बात है क्वेश्चन के अंदर ही आपको un given है। ओके, सीधा सीधा un is given 2 के पावर n minus के 2 डिवाइडेड बाई 2 के पावर n plus 1 into x की पावर n minus के 1। मैंने n की जगह n plus 1 replace किया और un plus 1 की वैल्यू निकाली। ये हुआ 2 की पावर n plus के 1 माइनस के 2 डिवाइडेड बाई 2 की पावर n plus 1 और प्लस 1 इंटू x की पावर n। मैंने रेशो टेस्ट अप्लाई किया, limit n tending to infinity u n upon u n plus 1। मैंने u n की वैल्यू डाली 2 की पावर n minus के 2 डिवाइडेड बाई 2 की पावर n plus 1 into x की पावर n minus 1, फिर डिवाइडेड बाई 2 की पावर n plus 1 को लिखा 2 की पावर n into 2 minus 2 की पावर n into x की पावर n divided by 2 की पावर n plus 1 को लिखा 2 की पावर n into 2 plus के 1। ओके, जाहिर सी बात है ये वाला स्टेप सबसे ऊपर आ जाएगा और ये वाला स्टेप यहाँ आ जाएगा। देखो आप 2 की पावर n minus के 2 एज it is और ये हुआ 2 की पावर n into 2 plus के 1 इंटू एक्स की पावर n minus के 1 आपके सामने है, डिवाइडेड बाई 2 की पावर n plus के 1 आपके सामने है, 2 की power n into 2 minus 2, 2 की पावर n into 2 minus के 2 इंटू एक्स की पावर n। इस पावर से ये मैंने कैंसिल कर दिया, ये पावर से पावर कैंसिल, यहाँ बचा x की पावर माइनस के 1। आगे देखता हूँ मैंने क्या किया भाई। <clears throat> यहाँ से 2 की पावर n common ले लिया तो ये बचा 1 माइनस 1 अपॉन 2 की पावर n। यहाँ से 2 की पावर n common लिया, यहाँ से बचा 2 प्लस 1 अपॉन 2 की पावर n और इंटू एक्स की पावर, यहाँ से बचा x की पावर, देखो आप कोई भी रत्ती पर भी डाउट नहीं, x की पावर माइनस के 1 डिवाइडेड बाई 2 की पावर n common ले लिया, 1 प्लस के 1 अपॉन 2 की पावर n, फिर 2 की पावर n common ले लिया, 2 प्लस 2 माइनस 1 अपॉन 2 की पावर n, 2 की पावर n, 2 की पावर n, 2 की पावर n, 2 की power n cancel, n tending to infinity पे 0, n tending to infinity पे 0, n tending to infinity पे 0, n tending to infinity पे 0। ऊपर बचा यहाँ से तो निकला 1 गुना 2, 1 माइनस के 0 बटे 2 प्लस के 0, सॉरी 1 माइनस के 0 गुना 2 प्लस के 0 बटे 1 प्लस के 0 गुणा 2 माइनस के 0, इस 2 से 2 कैंसिल, 1 अपॉन 1 और इंटू एक्स की पावर -1, अर्थात आपके पास निकला 1 अपॉन एक्स। यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। आगे चलता हूँ। रेशो टेस्ट जो बोलता है बेटा वो ये बोलता है कि अगर <clears throat> आपका जो है रेशो टेस्ट बोलता है, D Alembert ratio test, कि अगर आपके पास un upon un plus 1 अगर is equal to L है और एल ग्रेटर देन 1 है तो कन्वर्जेंट है, और अगर ये लेस देन और ये वैल्यू जो है un upon un plus 1 is equal to L तो है ही, और अगर ये लेस देन 1 है तो डाइवर्जेंट है, और अगर un upon un plus 1 बराबर 1 है तो आपका टेस्ट फेल है, आप फर्दर टेस्ट करोगे यानी कोई दूसरा टेस्ट अप्लाई करोगे। ओके, क्वेश्चन के अंदर un upon un plus 1 की वैल्यू कितनी है आपके पास, एल की जगह 1 अपॉन एक्स है, तो D Alembert ratio test से अगर 1 अपॉन एक्स ग्रेटर देन 1 है तो कन्वर्जेंट है, और अगर 1 अपॉन एक्स लेस देन 1 है तो जाहिर सी बात है डाइवर्जेंट है, और अगर 1 upon x is equal to 1 है तो फेल है। आप वैल्यू डाल करके देखो इस टेस्ट के अकॉर्डिंग, मैं वही कहने की कोशिश कर रहा हूँ बेटा। ये value 1 upon x ratio test से 1 अपॉन एक्स अगर u n upon u n plus 1 की वैल्यू 1 अपॉन एक्स है और अगर ये वैल्यू सारी ग्रेटर देन 1 है तो आपकी सीरीज कन्वर्जेंट है। यहाँ से इसका गुणा करो, यहाँ से देखो आप इसका क्रॉस गुणा करो, यानी x into 1, अगर 1 ग्रेटर देन एक्स है तो कन्वर्जेंट है। एकदम इसका उल्टा इस टेस्ट को अप्लाई करो, आप वैल्यू डालो, यहाँ से देखो 1 अपॉन एक्स लेस देन 1, इसको सॉल्व करो, यानी 1 लेस देन एक्स पे डाइवर्जेंट है आपके सामने है, और 1 is equal to x पे फेल होगा। ओके, मैं इसी कंसेप्ट का यूज़ कर रहा हूँ। लेस देन एक्स पे डाइवर्जेंट है, is equal to 1 पे टेस्ट फेल। जैसे ही टेस्ट फेल है होगा तो जाहिर सी बात है मेरे पास जो यूएन की वैल्यू है वो ये है। देखो आप यूएन की जो वैल्यू है वो ये है, 2 की पावर n minus के 2, 2 की पावर n plus 1, x की पावर n minus 1, 2 की power n minus 2 बाई 2 की पावर n plus 1 x की पावर n minus 1। मैं कह रहा हूँ कि इसके अंदर x बराबर 1 पुट करा, अर्थात ये वाला स्टेप तो सारा 1 हो जाएगा। ओके, बराबर होगा 1 के। <clears throat> मैं कहना चाह रहा हूँ कि un के अंदर x is equal to 1 put करा, जैसे ही 1 पुट करा ये तो 1 हो चुका, ये निकला 2 की पावर n minus के 2 डिवाइडेड बाई 2 की पावर n plus के 1, ऊपर से 2 की पावर n common ले लिया मैंने। जैसे ही मैंने 2 की पावर n common लिया, 1 माइनस 1 अपॉन 2 की पावर n, नीचे से 2 की पावर n निकला मेरा कॉमन, 1 प्लस 1 अपॉन 2 की पावर n। Okay, 2 की पावर n से 2 की पावर n cancel. ध्यान से सुनना, यहाँ से मेरे पास जो है जैसे ही मैं इसकी वैल्यू निकालूंगा, ध्यान से देखना है, उस तरफ जो वैल्यू निकल करके आई बेटा, यहाँ ऊपर निकली 1 minus n tending to infinity पे 0 डिवाइडेड बाई 1 प्लस के 0, अर्थात ये निकल गई 1। ओके, यानी limit n tending to infinity u n is equal to क्या निकल गया, 1 निकल गया, जो कि ग्रेटर देन 0 है। ओके, आपने एक टेस्ट पढ़ा था, मैंने लेक्चर नंबर 1 के अंदर एक इम्पोर्टेंट बात बताई थी कि अगर आपके पास limit n tending to infinity u n is equal to 0 है तो आपकी सीरीज़ क्या होती है, सीरीज is convergent. और अगर ये u n not is equal to 0 है तो आपकी सीरीज है डाइवर्जेंट। ओके, एक बात और भी है बेटा, इसका ये if and only if condition में स्टेटमेंट नहीं है, एक कंडीशन है, नेसेसरी कंडीशन है, सुफिशिएंट कंडीशन नहीं है। अर्थात अगर limit n tending to infinity u n is equal to 0 है तब सीरीज कन्वर्जेंट है। ओके, अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है कि limit n tending to infinity u n is equal to 0 होगा। ओके, आप मेरा लेक्चर 1 2 देखना, उसके अंदर मैंने इस चीज़ का प्रूफ भी दिया है, तो उसी की बात कर रहा हूँ मैं। U N की वैल्यू निकाली जो कि 1 के बराबर निकली, ग्रेटर देन 0 हुई, सो that मैं कहना चाह रहा हूँ कि limit n tending to infinity u n is equal to 0 then the series is convergent, otherwise series is divergent. यहाँ u n 0 के बराबर नहीं है, u n 1 के बराबर है जो कि ग्रेटर देन 0 है, so that the series is divergent. Okay, आगे की तरफ चलता हूँ। सीरीज डाइवर्जेंट है, अब आंसर मैच करने वाली बात है। यहाँ से देखना बेटा, कन्वर्जेंट कहाँ कहाँ है और डाइवर्जेंट कहाँ है। X greater than 1 greater than x के ऊपर कन्वर्जेंट है, 1 लेस देन x के ऊपर डाइवर्जेंट है, और जब x is equal to 1 लिया तो सीरीज क्या आई मेरी, डाइवर्जेंट है। ये लास्ट में भी मैंने लिखा है तो सीरीज is divergent.
X is equal to 1 पे क्या है, डाइवर्जेंट है, तो आंसर हुआ 1 ग्रेटर देन एक्स पे convergent, 1 less than and equal to x के ऊपर डाइवर्जेंट, और यही आपका फाइनल आंसर है। यहाँ तक अगर आपको कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, you can directly ask me. Okay, आप देख सकते हो। और हाँ बेटा एक बात और भी, मैं बहुत तेज़ी के साथ आपको रियल और कॉम्प्लेक्स एनालिसिस कवर कराऊंगा। हो सकता है अगले वीक से मैं कॉम्प्लेक्स भी डालना शुरू कर दूँ, बहुत फास्ट करूँगा मैं। ओके, आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ जो मेरे चैनल पर जुड़े हुए हैं वो टेंशन मत ले, टाइम से पहले ही सिलेबस कवर करा दूँगा। Okay, bye.